यदि मानव जीवन पालेना परयापत है, मानव जन्म पालेना परयापत है और यह नैतिता, मानफता की पराकाश्टा है तो फिर समाच में ये नकरात्मकता हैं, ये नकरात्मकताओं की गत्विधियां नहीं दिखनी चाहिए इनके उदाहरण जो प्रतेक व्यक्ति को, प्रतेक जीव को व्याकुल करते हैं, परिशान करते हैं, बेचैन करते हैं, असत्य अधर्म अन्याय, अराजक्ता बेमानी, भरष्टाचार घोस खोरी, कमिशन खोरी, दंगा फसाद मारकार, खून खराबा हिंसा, अशान्ति, चोरी, बेमानी, किसी भी व्यक्ति की, किसी भी चीज़ को जबरन छेन लेना, इस प्रकार के उदाहरण फिर नहीं दिखने चाहिए, और यदे ऐसे उदाहरण समाच में दिखते हैं, आते ही हैं, दिखते ही हैं, तो हमें यही समझना होगा, कि अभी मानफ्ता की, नैतिक्ता की, धार्मिक्ता की सार्थक्ता सिध्ध नहीं हो जखी हैं, इस धार्मिक्ता, मानफ्ता और नैतिक्ता की सार्थक्ता को सिध्ध करने के लिए, खुद को समझना जरूरी है, खुद को आखना जरूरी है, खुद के क्रिया कलापों को जानना जरूरी है, उन्हें समझना जरूरी है, उन्हें संतुलित और समन्वित करना जरूरी है, उन्हें सुधारना जरूरी है, जब तक ये सबकारे नहीं होते, तक तक मनुष्र जीवन पा लेने का उद्देश्य मनुष्र जीवन में जन्म लेने का उद्देश्य अधूरा है तो अब सवाल यही क्या इस सार्थक्ता के अधूरे पन के साथ ही हम दुनिया से चले जाएगे और यदि ऐसा ही हुआ तब इस जन्म का क्या लाब होगा क्या महत तो होगा क्या अस्तित तो होगा वही जैसा अने को लोग करते हैं जैसा अने को लोग जीवन जी कर चले जाते हैं वास्तविक रुप में यदि मानो जीवन की नैतिक्ता की धार्मिक्ता की सार्थक्ता को सिद्ध करना है तो हमें इन नकारत्मक्ताओं से अपने अंतरमन में विरक्ति को पैदा करना होगा जब इन सभी चीजों से हमारे अंतरात्मा में हमारे मन में विरक्त उत्पन्न होगी विरोध उत्पन्न होगा इनके विरुद्धक्रान ते उत्पन होगी तब ही हम इनसे दूर होकर इनसे विमुक होकर इनके विपरीथ चलकर सकारात्मक्ताओं से अपना नाता जोड़ पाएंगे तब ही हम सत्य से अपना संपर्ग कर पाएंगे नाय, धर्म, इमानदारी, मानवता, शान्ति, अहिंसा आदी जैसे सद्गुणों से अपना संपर्ग साथ पाएंगे जब इस संपर्ग को हम साधने लगेंगे साधना मतलब यह एक प्रकार की साधना है इन सद्राओं को अपने जीवन में उतार लेने की बहुत बड़ी चुनोती बहुत बड़ी तपस्या, बहुत बड़ी साधना है यह दिकोई भी विक्ति इन सभी सकारात्मक से धानतों के अनुरूप अपने जीवन को ढालता है अपने जीवन में अंगी करता है इन ही के अनुरूप अपने जीवन को चला रहा है तो वह बहुत बड़ी तपस्या कर रहा है और यह भी सच है ऐसी तपस्या में अनेकों बाधाएं भी आती परन्तो उन सभी बाधाओं को सहर्स सुईकार करने का सामर्थ हमें सुईम प्राप्त होने लगेगा ये दिदेरी है तो हमें प्रयास करने की और जब इन सकारात्मक कदमों पर हम अपने जीवन को ढालेंगे तब ही हमारे जीवन की धार्मिक्ता नैतिक्ता मानिवेता की सार्थक्ता से धो सकेगी और जब तक ऐसा नहीं होता जब तक हमारे अंतर आत्मा में उन नकारत्मक्ताओं से इसने है प्रेम है तब तक हमारा यह उद्देश पूरी तरीके से अधूरा है हमें इस अधूरेपन को महसूस करना होगा जब हम उस अधूरेपन को महसूस करेंगे तब ही हम इन से दूर होकर सकारत्मक्ताओं को अपने जीवन में ला सकेंगे